आप पब्लिक पार्क्स में जाते हैं, आपकी सेफ्टी के लिए पुलिस है और भी कई सर्विसेज हैं, जैसे फ्री एजुकेशन के लिए गवर्नमेंट स्कूल्स, हेल्थ केयर के लिए हॉस्पिटल्स और जरूरतमंदों के लिए राशन। अब इनमें से बहुत सारी चीजों के लिए आपको डायरेक्टली पे नहीं करना पड़ता और अगर करना भी पड़ता है तो उसका दाम एक्चुअल कॉस्ट से कई गुना कम होता है। अब ये सारी चीजें हमारी सरकार हम सब तक फ्री या फिर कम दाम में कैसे पहुंचा पाती है? सरकार कमाती कहां से है बेसिकली? इन सब का सिर्फ एक जवाब है, टैक्स। अब टैक्स होता क्या है? टैक्स वो पैसा है जो सरकार अपने लोगों से किसी भी फॉर्म में कलेक्ट करती है। अब यहाँ नोट करने वाली दो बातें हैं कि टैक्स होते कितने प्रकार के हैं और गवर्नमेंट हमसे उस टैक्स को किस फॉर्म में कलेक्ट करती है। टैक्स दो तरह के होते हैं, Direct Tax और इनडायरेक्ट टैक्स। पहले समझते हैं Direct Tax. Direct Tax जिसे इंडिया में Income Tax के नाम से भी जाना जाता है। Income Tax क्या होता है? वो टैक्स जो आपकी इनकम पे लगे, आपकी आमदनी पे लगे, वो टैक्स होता है income tax. Income tax govern करा जाता है by income tax act of 1961। इसके अंदर पांच हेड्स हैं। पहला इनकम फ्रॉम सैलरी, दूसरा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तीसरा कैपिटल गेन्स, चौथा प्रॉफिट फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन और पांचवा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। अब इन सब में ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इनके नाम में ही इनके मतलब है। पहला इनकम फ्रॉम सैलरी। अब मान लीजिए आप कहीं जॉब करते हैं, वहां से आपकी सैलरी आई, तो सैलरी पर जो टैक्स लगेगा वो इस हेड के अंदर आएगा। दूसरा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अब आपके यहाँ एक घर है, आपकी एक प्रॉपर्टी है जिसे आपने रेंट पर दिया हुआ है, तो उस रेंट से जो पैसा आएगा वो इस हेड के अंदर आएगा। तीसरा कैपिटल गेन्स। अब कैपिटल गेन्स में क्या होता है? मान लीजिए आपके कुछ एसेट्स हैं, वो किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, जैसे शेयर्स की फॉर्म में, गोल्ड की फॉर्म में, प्रॉपर्टी की फॉर्म में। तो जब आप उस एसेट्स को सेल करते हो तो उनके बीच का जो डिफरेंस होता है, जो प्रॉफिट आता है, वो इस हेड के अंदर आता है। चौथा है प्रॉफिट फ्रॉम बिजनेस या प्रोफेशन। अब मान लीजिए आप किसी भी प्रोफेशन में, आप लॉयर हैं, सीए हैं, सिंगर हैं, डांसर हैं, कुछ भी हैं, किसी भी प्रोफेशन में हैं, उससे जो आपकी कमाई होगी वो इस हेड के अंदर आएगी। अब salary, house property, capital gains, profit from business and profession, इन सब के बावजूद भी कुछ बच जाता है, जैसे आपकी शादी में रिलेटिव्स का गिफ्ट देना,
लिफाफा दे के आते हैं सर स्टेज पे।
आपकी लॉटरी लगना या फिर केबीसी में पांच करोड़ जीतना।
वो सब आएगा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के हेड में। अब हमारे टैक्स को कैलकुलेट करने के लिए इन पांचों हेड्स को ऐड करा जाता है। अब आप इनमें से एक हेड में भी लाई कर सकते हैं और पांचों में भी। इसको ऐड करा जाता है और फिर आता है हमारा gross total income. IT act 1961 के अंदर काफी सारी चीजें दी गई हैं जिसकी मदद से आप अपनी ग्रॉस टोटल इनकम को कम कर सकते हैं। इसे कहते हैं deduction under section 80C to 80U। जैसे कि LIC के पीपीएफ में करीबन डेढ़ लाख तक इन्वेस्ट करना, या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल अगर आप लोन पर लेते हैं तो जो उसका इंटरेस्ट होता है तो आप अपने उस इंटरेस्ट से अपने ग्रॉस टोटल इनकम में से करीबन डेढ़ लाख तक कम कर सकते हैं। ये सारी चीजें मेंशन है हमारे IT act of 1961 के सेक्शन 80C to 80U के अंदर। अब ग्रॉस टोटल इनकम में से जब हम डिडक्शंस हटाते हैं तो आती है हमारी टोटल इनकम। अब इस टोटल इनकम पर सरकार हमसे टैक्स लेती है और इसी के लिए हमारे एनुअल बजट में इसके लिए डिफरेंट स्लैब्स एलोकेटेड होते हैं।
अभी करंटली जो इंडिया का टैक्स स्लैब है वो है अप टू ढाई लाख निल यानी ज़ीरो परसेंट, ढाई लाख से पाँच लाख तक पाँच परसेंट, पाँच लाख से साढ़े सात लाख तक दस परसेंट, साढ़े सात से दस लाख तक पंद्रह परसेंट, दस से साढ़े बारह लाख तक बीस परसेंट एंड सो ऑन। तो फर्ज कीजिए अगर आपकी टोटल इनकम आई ग्यारह लाख रुपए, तो पहले ढाई लाख पर कोई टैक्स नहीं है, तो ज़ीरो से दो लाख पचास हज़ार पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, निल होगा। फिर नेट ढाई लाख से पाँच लाख तक पाँच परसेंट, तो ढाई लाख इंटू पाँच परसेंट हो गया बारह हज़ार पाँच सौ। फिर पाँच लाख से साढ़े सात लाख तक दस परसेंट हो गया पच्चीस हज़ार। फिर साढ़े सात लाख से दस लाख तक पंद्रह परसेंट, तो ये हो गया करीबन thirty seven thousand five hundred. अब अब इनकम भी ग्यारह लाख थी जिसमें से दस लाख पर हम टैक्स निकाल चुके हैं, अब बचा एक लाख। तो नेक्स्ट स्लैब के हिसाब से दस लाख से साढ़े बारह लाख पर बीस परसेंट का टैक्स लगेगा, तो एक लाख इंटू बीस परसेंट हो गया बीस हज़ार, यानी आपका टोटल हुआ नाइन्टी फाइव थाउजेंड, जिसमें से चार परसेंट एजुकेशन और हेल्थ सेस लगेगा। ये आता है हमारा थर्टी एट हंड्रेड। तो अब हम इसका टोटल करें तो ninety five thousand plus thirty eight hundred हुआ नाइन्टी एट थाउजेंड एट हंड्रेड।
अब ये अमाउंट आपको गवर्नमेंट को टैक्स के रूप में जमा करना पड़ता है, लेकिन कब तक? टैक्स रिटर्न फाइल करने की लास्ट डेट तक ये अमाउंट आपको जमा करना पड़ता है।
इंडिया में फाइनेंशियल ईयर फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक फॉलो होता है। अब अगर आपने फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक कमाई करी तो थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद और रिटर्न फाइल करने की लास्ट डेट से पहले आपको ये अमाउंट जमा कराना होता है। Income Tax return यानी कि आईटीआर में आपको अपनी इनकम और बाकी की डिटेल्स मेंशन करनी होती है और साथ ही साथ आपको अपनी टैक्स लाइबिलिटी भी जमा करानी होती है। अब कुछ फैक्ट्स आपके साथ शेयर करते हैं। हमारे भारत में करीबन 6 करोड़ लोग Income Tax return फाइल करते हैं, जो कि करीबन 65% है ऑफ इंडिया एडल्ट पॉपुलेशन, और इलेक्शन में यही नंबर बढ़ के 85% हो जाता है। तो हमारी 140 करोड़ की आबादी में से जब सिर्फ 60 करोड़ लोग टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो क्या 134 करोड़ लोग बिल्कुल टैक्स नहीं देते? इसका जवाब है नहीं। और इसी के साथ हमारी वीडियो का सेकेंड पार्ट शुरू होता है, जो है इनडायरेक्ट टैक्सेस। इनडायरेक्ट टैक्सेस इसके नाम से ही क्लियर है, वो टैक्स जो हमें डायरेक्टली नहीं देना पड़ता। बेसिकली ये टैक्स हर कोई देता है, किसी को पता होता है तो किसी को नहीं। आप देते हो, हम देते हैं, हम सब देते हैं। इनडायरेक्ट टैक्स हम डायरेक्टली तो गवर्नमेंट को नहीं देते, पर ये टैक्स किसी थर्ड पार्टी के थ्रू जाता है। फॉर एग्जाम्पल, इसके लिए एक टर्म समझना पड़ेगा आपको, जो कि है, आपने बहुत बार सुना होगा, इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस। किसी रैपर में, मूवी टिकट्स में, रेस्टोरेंट के बिल में हर जगह लिखा होता है इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस। अब इसमें होता क्या है? फॉर एग्जाम्पल, आपने एक चॉकलेट खरीदी, उस चॉकलेट का प्राइस है दस रुपए। उस दस रुपए में वो टैक्स इंक्लूडेड है, इनडायरेक्ट टैक्स उस दस रुपए में इंक्लूडेड है, जो आप एज अ उसकी प्रोडक्ट की टोटल कॉस्ट पे कर रहे हैं, बट उसमें इनडायरेक्ट टैक्स इंक्लूडेड होता है। आपने तो उसे दस रुपए का समझ के दस रुपए पे कर दिया, पर उसके अंदर टैक्स इंक्लूडेड है। आपने कोई भी चीज परचेज करी, साबुन से लेकर टूथपेस्ट से लेकर चॉकलेट से लेकर हर चीज में indirect tax inclusive of all taxes ये लिखा आता है। इसका मतलब है उसके अंदर टैक्स इंक्लूडेड है। पहले हमारे भारत में कई तरह के टैक्स थे, जैसे service tax, excise duty, custom duty, VAT यानी वैल्यू एडेड टैक्स। तो इन सब में ना एक दिक्कत आ रही थी, एक तो इतने सारे टैक्स, इनकी कंप्लायंस में काफी दिक्कत आती थी, और सबसे मेजर प्रॉब्लम थी टैक्स ऑन टैक्स, जिसे कहते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट। यानी समझ लीजिए आपके प्रोडक्ट पे एक्साइज ड्यूटी लगी, उसके ऊपर वैल्यू एडेड टैक्स लग गया, तो ये टैक्स के ऊपर टैक्स लग गया।
टैक्स बढ़ गया। ये मेजर प्रॉब्लम थी। तो ये प्रॉब्लम दूर हुई Gst के आने से। अब थोड़ा इसे समझते हैं। Gst मतलब Goods and services Tax, जो कि गुड्स और सर्विसेज की सप्लाई पर लगता है। Gst के आने से, एक टैक्स के आने से हमारी कैस्केडिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम खत्म हो गई, वो सॉल्व हो गई। पर आज भी हमारा ओल्ड टैक्स रिजिम पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि आज भी सरकार ने कई सारे आइटम्स को Gst से बाहर रखा है, जैसे crude petroleum, natural gas, aviation और भी कई सारे आइटम्स हैं। और Gst डिफरेंट आइटम्स को डिफरेंट टैक्स ब्रैकेट्स में रखता है, जैसे अनाज पर 0% और लग्जरी कार्स पर 28% Gst प्लस सेस। तो ये थी इंडियन टैक्सेशन सिस्टम की कंप्लीट इंफॉर्मेशन। तो इस बार आपने इनकम टैक्स फाइल करा या नहीं, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करो, क्योंकि ये बेसिक सी जो इंफॉर्मेशन है वो आपको कहीं नहीं मिलेगी और ये इंफॉर्मेशन हर एक के लिए बहुत जरूरी है। चाहे आप किसी भी एज ग्रुप में हो, टैक्स को समझना, टैक्स को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।